सभी को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल jj classes mewad में। आज हम हल कर रहे हैं अभ्यास प्रश्न पत्र जो कि RKSMBKF राजस्थान के शिक्षा में बढ़ते कदम के अंतर्गत 11 से 18 अक्टूबर तक ली जाने वाली परीक्षा का अभ्यास प्रश्न पत्र है। आइए शुरू करें। इससे पहले आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब वाला लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले हल आपको मिलते रहें। इसमें कुल प्रश्न होंगे 15 और समय होगा 1 घंटा। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने रोल नंबर लिखेंगे। एक OCR पत्रक अलग से एक पेपर देंगे, उसमें जो सही है उसके हिसाब से उसमें राइट लगाना है। वहाँ 4 बॉक्स होंगे, ए राइट है तो ए वाले बॉक्स में, बी राइट है तो बी में। इस प्रकार अलग से पेपर होगा, उसमें राइट लगाने हैं। पहला प्रश्न है, भाई बहन का त्यौहार है, तो भाई बहन का त्यौहार होगा रक्षाबंधन, बे राइट है इसमें। दूसरा प्रश्न, हमें ज्ञान प्राप्त होता है पुस्तक से, परिवेश से, गुरुजनों से, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी राइट है इसमें दे। प्रश्न नंबर 3 है, इंद्रधनुष में रंग होते हैं, तो इंद्रधनुष में रंग होंगे यहाँ 7, दे सही है। अगला प्रश्न है, हमारे राष्ट्रीय गीत के रचयिता है, तो राष्ट्रीय गीत के रचयिता है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, इसमें वे में राइट करें। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 5, अपने पिता को पत्र लिखते समय प्रारंभिक संबोधन होगा, तो प्रारंभिक संबोधन होगा इसमें पूजनीय, दे राइट है। प्रश्न नंबर 6, मुर्गा शब्द का लिंग बदलने पर होगा, तो इसमें होगा मुर्गी, से राइट है। सातवां प्रश्न, कबूतर ने, तो इसमें आएंगे पंख, पंख होंगे पहले वाला ए, पंख फड़फड़ाए, रिक्त स्थान में पंख आ जाएगा, ए राइट है। आठवां प्रश्न है, मेज पर कुछ, तो इसमें आएगा पुस्तकें, ए राइट है, पुस्तकें रखी हैं। नौवा है, समूह में बिन अर्थ वाला शब्द है, सुबह, दोपहर, शाम और घड़ी, तो इसमें बिन अर्थ वाला होगा घड़ी, दे राइट। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 10, नौ दो ग्यारह हो जाना, नौ दो ग्यारह हो जाना का अर्थ होगा भाग जाना, बे सही है। अगला है, दिए गए गद्यांश को ध्यान से पढ़े और प्रश्नों के उत्तर दे। भगत सिंह भारत के एक महान स्वतंत्रता सेनानी एवं क्रांतिकारी थे। भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 को पंजाब के जिला लायलपुर में बंगा गांव में हुआ था। भगत सिंह के पिता का नाम सरदार किशन सिंह और माता का नाम विद्यावती कौर था। भगत सिंह चौदह वर्ष की आयु से ही पंजाब की क्रांतिकारी संस्थाओं में कार्य करने लगे थे। भगत सिंह को हिंदी, उर्दू, पंजाबी तथा अंग्रेजी के अलावा बांग्ला भी आती थी। भगत सिंह ने देश की आज़ादी के लिए शक्तिशाली ब्रिटिश सरकार का मुकाबला किया। भगत सिंह का इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने देश की आज़ादी के संघर्ष में ऐसे रखे कि पूरा जीवन ही देश को समर्पित कर दिया। अब इसमें प्रश्न है, भगत सिंह ने किस उम्र में क्रांतिकारी संस्थाओं में काम करना शुरू किया था? तो उम्र थी इनकी चौदह वर्ष, ए राइट है। अगला प्रश्न है, देश की आज़ादी के लिए भगत सिंह ने किससे मुकाबला किया था? तो इसका उत्तर होगा ब्रिटिश साम्राज्य से, बे राइट है। तेरहवा प्रश्न है, भगत सिंह के जीवन से हमें क्या प्रेरणा मिलती है? तो इनसे हमें प्रेरणा मिलती है कि देश के लिए अपने प्राणों की आहुति दे देना, बे राइट है तेरहवें में। अगला प्रश्न है, नीचे दी गई कहानी को पढ़े और दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। कहानी है, एक जंगल में बरगद का पेड़ था। उस पेड़ के ऊपर एक चील का घोंसला बनाकर रहती थी, जहाँ उसने अंडे दे रखे थे। उसी पेड़ के नीचे एक जंगली मुर्गी ने भी अंडे दे रखे थे। एक दिन उस चील के अंडों में से एक अंडा नीचे गिरा और मुर्गी के अंडों में जाकर मिल गया। समय बीता, अंडा फूटा और चील का बच्चा उस अंडे से निकला और ये सोचते हुए बड़ा हुआ कि वो तो एक मुर्गी है। वो मुर्गी के बाकी बच्चों के साथ बड़ा हुआ। वह उन्हीं के कामों को करता जिन्हें एक मुर्गी करती है। वह मुर्गी की तरह कुड़कुड़ाता, ज़मीन खोद कर दाने चुगता और वो उतना ही ऊंचा उड़ पाता जितना एक मुर्गी उड़ती है।
एक दिन उसने आसमान में एक चील को देखा जो बड़ी शान से उड़ रही थी। उसने मुर्गी माँ, अपनी मुर्गी माँ से पूछा, उस चिड़िया का क्या नाम है जो इतना ऊंचा बड़ी शान से उड़ रही थी? मुर्गी ने जवाब दिया, वह एक चील है। फिर चील के बच्चे ने पूछा, माँ मैं इतना ऊंचा क्यों नहीं उड़ पाता? मुर्गी बोली, तुम इतना ऊंचा नहीं उड़ सकते क्योंकि तुम एक मुर्गे हो। उसने मुर्गी की बात को मान ली और मुर्गे की ज़िंदगी जीता हुआ एक दिन मर गया। अब इसमें प्रश्न है, प्रश्न नंबर चौदह और पंद्रह। चौदहवें में है, चील का घोंसला कहाँ पर था? तो चील का घोंसला यहाँ प्रश्न में दे रखा है कि बरगद के पेड़ के ऊपर था। तो यहाँ लिखेंगे पहला ए राइट है, बरगद के पेड़ पर चील का घोंसला था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, चील का अंडा किसके अंडों से जाकर मिल गया? तो चील का अंडा किसके अंडों से मिला? मुर्गी के अंडों से। इसमें बे राइट है, बे भरे। ये था कक्षा सात का हिंदी का प्रश्न पत्र, जिसमें प्रश्न एक से लेकर पंद्रह तक है। इसके उत्तर आपको एक अलग से ओ सी आर सीट दी जाएगी, उसमें भरने हैं और वो ओ सी आर सीट ऑनलाइन चढ़ाई जाएगी, उसके अनुसार आपको नंबर मिलेंगे। ये परीक्षा होगी ग्यारह से 18 अक्टूबर के मध्य। इसका हल आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब वाला लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।